पूछो कि क्या आपको पैसा चाहिए तो याप मना करोगे नहीं पैसे के लिए कोई मना नहीं करता हूँ मैं दूसरा क्विस्जिशन करता हूँ जब आपसे कोई इंवेस्ट्मेंट कंसल्डेंट मिलने को आता है तो आप क्या जवाब देते हो, हमारे पास पैसा ही कहा है, तो let me share very very simple but very profound quote You don't have to be rich to be investor, you have to be investor to be rich Let me repeat, you don't have to be rich to be investor, you have to be investor to be rich अक्सर हम गलती क्या करते हैं, हम ये समझते हैं कि investment हम तब करेंगे जब हमारे पास पैसा होगा आपका experience रहा होगा कि पैसा कभी भी अपने पास रहता ही नहीं है क्यों नहीं रहता, क्योंकि हमारा lifestyle है कुछ ऐसा है Lifestyle क्यों ऐसा है क्योंकि हम सदियों से यही pattern को follow करते आते हैं मैं आपको एक formula देना चाहता हूँ And that formula probably you may not agree immediately But you have no choice but to agree to this formula The formula is income minus expense is equal to savings जो हम करते हैं जो गलत है Income minus savings is equal to expense अगर यह करना सूरू कर दिया तो no one can stop you being rich ऐसा क्यों होता है कि rich rich बनता जाता है और middle class middle class ही रहता है There is nothing but the rich people have one strong component of investment They invest in multiple asset class They invest for long term They invest early And it is therefore by default they generate more wealth Now अगर वो एक लाख रुपिया इन्वेस्ट करते हैं तो हम एक रुपिया इन्वेस्ट करेंगे Amount का कोई मतलब नहीं Amount का कोई इतना importance नहीं है आप कितना जल्दी, कितना पैसा, कितने लंबे टाइम के लिए इन्वेस्ट करते हैं वो ही important है तो मेरा यह सुजाओ है आपसे हर किसी को ऐसी कुर्सी पे बैठके आराम करना है लेकिन वो तभी पॉसिबल है जब आपने इन्वेस्टमेंट जल्दी सुरू किया And remember the final quote Small is beautiful जल्दी सुरू किजिए छोटा सुरू किजिए आपकी एक बड़ी विल्थ आपकी रिटार्मेंट के लिए क्रिए हो जाएगी My best wishes to you all Thank you very much